Ranchi ED की स्पेशल कोर्ट ने ias pooja singhal को बेल देने से इनकार कर दिया है। सस्पेंडेड ias pooja singhal की जमानत याचिका पर रांची ईडी की विशेष कोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान सभी पक्षों को सुनने के बाद कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। जमानत पर फैसला सुनाते हुए कोर्ट ने उनकी याचिका खारिज कर दी है। अब pooja singhal अपनी जमानत के लिए हाई कोर्ट का रुख कर सकती है। पिछली सुनवाई के दौरान ईडी ने रिप्लाई फाइल करने के लिए कोर्ट से समय मांगा था। बता दें कि मनी लॉन्ड्रिंग मामले में pooja singhal के खिलाफ 11 मई को ईडी ने प्राथमिकी दर्ज किया था, जिसके बाद ईडी ने pooja singhal को गिरफ्तार कर लिया था। गिरफ्तारी के बाद 14 दिनों तक रिमांड पर लेकर उनसे पूछताछ की गई थी, जिसके बाद 25 मई को कोर्ट में पेशी किया गया था, जहां से pooja singhal को न्यायिक हिरासत में लेकर जेल भेज दिया गया था। तब से वो जेल में ही बंद है। करीब 60 दिनों में ईडी ने pooja singhal समेत 7 के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की है। बता दें कि ईडी ने 5 मई को pooja singhal के 25 ठिकानों पर छापेमारी की थी, जिसके बाद ईडी ने pooja singhal और सीए सुमन सिंह को गिरफ्तार किया था। दोनों से 14 दिनों की पुलिस हिरासत में पूछताछ की गई, जिससे ईडी को बेहिसाब पैसे और आवास के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी मिली। इसके अलावा कई जिले के डीएमओ के खिलाफ मिले सबूतों की जांच चल रही है। बता दें कि ईडी ने छापेमारी के दौरान सुमन सिंह के आवास और कार्यालय से 19.31 करोड़ रुपए की नकदी बरामद हुई थी।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।